नमस्कार दोस्तों, मैं मुस्कान वर्मा ह्यूमन राइट्स से आज आपके लिए कुछ लेकर आई हूँ। हमारा जो विषय है वो है 498A IPC पर 221 में हाई कोर्ट का बड़ा फैसला। नोट, 498A IPC मतलब दहेज का मुकदमा, IPC का मतलब इंडियन पैनल कोड। पहली बात आप ये जान लें कि भारत में सबसे ज़्यादा दुरुपयोग की जाने वाली IPC की धारा 498 है, जिसको हम दहेज के नाम से भी जानते हैं। आप गूगल सर्च करेंगे कि कौन सी धारा भारत में सबसे ज़्यादा दुरुपयोग की जाती है, तो वह IPC की धारा 498 ही आपको गूगल पर देखी जाएगी। तो आइए मैं बताती हूँ। ये देखिए, most misuse IPC in India, dowry prevention law, the dowry prevention law section 498A 406 of IPC। पढ़िए इसको। अब इस धारा का 2021 में हाई कोर्ट का बड़ा फैसला आया है। जजमेंट, इलाहाबाद हाई कोर्ट का एक जजमेंट आया है, Vimal Kumar weds state of UP, जिसमें हाई कोर्ट ने कहा है कि पुलिस 498A के मामले में गिरफ्तार नहीं कर सकती है। मतलब कि हाई कोर्ट का कोई भी बंदा आपको गिरफ्तार नहीं कर सकता है। Judgment Arnesh Kumar versus state of Bihar, इसमें सुप्रीम कोर्ट गाइडलाइन जारी की है, किसी व्यक्ति को गिरफ्तार तब करना है और कब नहीं करना है। मतलब कि जो भी गाइडलाइंस है वो ये है कि कब करना है और कब नहीं करना है गिरफ्तार किसी व्यक्ति को। अब आपके ऊपर झूठा दहेज का केस लग जाता है तो आपको पुलिस बुलाएगी, आप जाइए और स्पष्ट रूप से सारी बातें पुलिस को बताइए कि हमसे ये दहेज की मांग की गई है या जो भी बात है। अगर आप सही हैं तो पुलिस आपका कुछ भी नहीं कर सकती हैं और वह आपको गिरफ्तार तो करेगी नहीं। ये मैं आपको बता रही हूँ कि जब तक आप गलत नहीं हैं तो पुलिस आपको गिरफ्तार नहीं कर सकती। आपको सारी बातें सही तरीके से, अपनी पत्नी की बातें, अपने घर की बातें पुलिस वालों को बतानी है, ताकि आपका जो भी केस है वो पुलिस सही तरीके से सॉल्व कर सके। अब पत्नी मायके जाकर 498A dahej का मुकदमा की तो आखिर क्यों की, यह आपको मालूम होगा कि उसने ऐसा जो भी आपके ऊपर मुकदमा करा है वो क्यों करा है।
वह कारण पुलिस वालों को बताइए और बोलो कि मैं अपनी पत्नी को रखना चाहता हूँ। इसमें पुलिस स्टेशन में पति पत्नी दोनों का बयान लिया जाएगा, वह भी सबूत के साथ उसके बाद ही रिपोर्ट लिखी जाएगी। Thanks for watching my video. Please like, share and subscribe my channel. Thank you so much.